हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं प्रियंका स्वागत करती हूं आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में और टारगेट UP TET CTET app में। तो दोस्तों आज है आपका क्लास नंबर नाइन और ये है आपका अध्याय नंबर दो,
जिसका नाम था राष्ट्रीय आंदोलन एवं पूर्ण स्वतंत्रता की मांग। दोस्तों इसके अंतर्गत हम लोग पढ़ चुके हैं इंडियन नेशनल कांग्रेस की स्थापना, बंग भंग आंदोलन, रॉलेट एक्ट, जलियांवाला बाग हत्याकांड, खिलाफत आंदोलन, असहयोग आंदोलन, चौरी चौरा कांड। तो दोस्तों आज हम पढ़ेंगे काकोरी कांड से। काकोरी कांड आज हम देखेंगे, स्वराज दल देखेंगे और साइमन कमीशन और बारदोली सत्याग्रह। ये चार टॉपिक आज हम लोग देखेंगे दोस्तों। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले काकोरी कांड। काकोरी कांड भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के क्रांतिकारियों द्वारा ब्रिटिश राज्य के विरुद्ध युद्ध छेड़ने की मंशा से हथियार खरीदने के लिए ब्रिटिश सरकार की खजाना लूट लेने की एक ऐतिहासिक घटना थी। तो दोस्तों काकोरी कांड क्या था कि जो भी ब्रिटिश सरकार है उस सरकार के खजानों को किस तरह से लूटा जाए जिससे कि जो भारतीय क्रांतिकारी हैं वो अपने आगे की स्वतंत्रता के लिए लड़ाई लड़ सकें। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए, काकोरी कांड भारतीय स्वतंत्रता संग्राम के क्रांतिकारियों द्वारा, यानी कि जो भी भारतीय स्वतंत्रता संग्राम से संबंधित भारत के जो भी क्रांतिकारी थे उनके द्वारा ब्रिटिश राज्य के विरुद्ध युद्ध छेड़ने की मंशा से युद्ध छेड़ने के लिए हथियार की जरूरत थी और हथियार खरीदने के लिए पैसे की। तो हथियार खरीदने के लिए ब्रिटिश सरकार का ही खजाना लूट लेने की एक ऐतिहासिक घटना है, जहां पर क्रांतिकारियों को पैसे की जरूरत होती है, किसके लिए? हथियार खरीदने के लिए, और उन हथियार को खरीदने के लिए जो पैसे की जरूरत होती है वो पैसा आता है सरकारी खजानों को लूट कर। तो यहाँ पर हम देखेंगे, और ये लूट लेने की जो ऐतिहासिक घटना थी जो कि घटी 9 अगस्त 1925 को, और इस ट्रेन डकैती में जर्मनी के बने चार माउजर पिस्टल काम में लाए गए थे। क्लियर? तो यानी कि जो ट्रेन डकैती थी जो क्रांतिकारियों के द्वारा, इसमें उन्होंने पिस्टल के माध्यम से डकैती को अंजाम दिया था। और यहाँ पर देखिए, हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के केवल 10 सदस्यों ने इस पूरी घटना को अंजाम दिया था। दोस्तों देखिए, यहाँ पर एक एक लाइन बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाती है जब आपके वस्तुनिष्ठ क्वेश्चन के दृष्टिकोण से अगर आप देखिए तो यहाँ पे देखिए कि हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन के केवल 10 सदस्यों ने इस पूरी घटना को अंजाम दिया था। यहाँ पे आगे हम देखें, इसके साथ ही क्रांतिकारियों द्वारा चलाए जा रहे आज़ादी के आंदोलन को गति देने के लिए भी धन की तत्काल व्यवस्था की ज़रूरत के मद्देनज़र शाहजहांपुर में हुई बैठक के दौरान यहाँ पे हम देखेंगे राम प्रसाद बिस्मिल ने अंग्रेजी सरकार का खजाना लूटने की योजना बनाई थी। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें, चाहे अपने देश को आज़ादी दिलाने की बात करें या फिर आंदोलन को और गति देने के लिए, हर जगह धन की आवश्यकता थी। और चूँकि जो धन था वो अंग्रेजी सरकार धीरे-धीरे भारत के धन को अपने खजाने में मिला रही थी, अपने खजा कहीं ना कहीं जो भी विदेशी वस्तुएं थी उसको बेच करके अपने धन को बढ़ा रही थी। तो जो भारतीय क्रांतिकारी थे वो अब उनसे धन को लूटने की योजना बनाते हैं और कहाँ पे बनाते हैं, शाहजहांपुर में एक बैठक होती है और इसी बैठक के दौरान ही रामप्रसाद बिस्मिल ने अंग्रेजी सरकार के खजाना लूटने की योजना बनाई थी। क्लियर? तो आगे हम देखें, इस योजना अनुसार दल के ही एक प्रमुख सदस्य राजेंद्र नाथ लाहौरी ने 9 अगस्त 1925 को लखनऊ जिले के काकोरी रेलवे स्टेशन से छूटी आठ डाउन सहारनपुर लखनऊ पैसेंजर को चेन खींचकर रोका। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें, इस घटना के जो प्रमुख सदस्य थे वो थे राजेंद्र नाथ लाहौरी। इन्होंने क्या किया कि 9 अगस्त 1925 को लखनऊ जिले के काकोरी रेलवे स्टेशन से एक पैसेंजर ट्रेन जिसका नाम था आठ down Saharanpur Lucknow passenger train की चेन खींच ली और उसको रोक दिया। और क्रांतिकारी यहाँ पर हम देखेंगे राम प्रसाद, पंडित राम प्रसाद बिस्मिल के नेतृत्व में आशफाक उल्ला खां, पंडित चंद्रशेखर आजाद व छह अन्य सहयोगियों की मदद से समूचे ट्रेन पर आक्रमण बोलते हुए सरकारी खजाने को लूट लिया गया। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए जो प्रमुख क्रांतिकारी थे उसमें हम देखेंगे पंडित राम प्रसाद बिस्मिल के नेतृत्व में आशफाक उल्ला खां, पंडित चंद्रशेखर आजाद, इन सारे लोगों ने मिल करके ट्रेन को, और इनके छह सहयोगी भी थे, इन्होंने मिलकर ट्रेन को लूटा। यहाँ पे देखिए सरकारी खजाना लूटने व मुसाफिरों की हत्या करने का मुकदमा इन पे चलाया गया, जिसमें राजेंद्र लाहौरी, पंडित राम प्रसाद बिस्मिल, आशफाक उल्ला खां और ठाकुर रोशन सिंह को मृत्युदंड यानी कि फांसी की सजा सुनाई गई। तो दोस्तों ऐसा नहीं है कि यहाँ पर क्रांतिकारियों को ये नहीं पता था कि वो पकड़े जाएंगे, बल्कि यहाँ पर उन्हें अपने देश के लिए क्या कर गुजरने की क्षमता देखनी थी कि हम अपने देश के लिए क्या-क्या चीज़ें कर सकते हैं, अपने देश में किस तरह से स्वतंत्रता ला सकते हैं, उसके लिए वो अथक प्रयास कर रहे थे। और दोस्तों यहाँ पर काकोरी कांड की घटना के बाद जो भी क्रांतिकारी इसमें शामिल थे उनको पकड़ा गया। इसमें देखिए प्रमुख थे जो राजेंद्र लाहिड़ी, पंडित राम प्रसाद बिस्मिल, अशफाक उल्ला खां और ठाकुर रोशन सिंह को मृत्युदंड की सजा भी सुनाई गई, यानी कि उन्हें फांसी पर लटका दिया गया। तो ये थी दोस्तों काकोरी कांड की घटना। आगे हम देखेंगे दोस्तों यहाँ पर स्वराज दल। स्वराज दल या स्वराज पार्टी की स्थापना के विषय में कभी-कभी पूछता आपके एग्जाम में। तो दोस्तों 1921 में महात्मा गांधी द्वारा असहयोग आंदोलन को बंद किए जाने के कारण बहुत से नेता क्षुब्ध हो गए थे। दोस्तों हम लोग जब जलियांवाला बाग हत्याकांड पढ़ रहे थे और उसके बाद जब हम लोगों ने पढ़ा था चौरी चौरा कांड, तो उसमें देखा था किस तरह से नरसंहार हुआ था। तो जलियांवाले बाग हत्याकांड में तो अंग्रेजों ने गोलियां चलाई थी भारतीयों, निहत्थे भारतीयों के ऊपर, लेकिन अगर हम वही बात करें चौरी चौरा कांड की, तो वहाँ पर जो भारतीय क्रांतिकारी थे उन लोगों ने थाने में आग लगा दी थी, जिसमें 22 पुलिसकर्मियों की मौत हो गई थी, यानी कि जलकर वो मर गए थे। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए उसी से व्यथित होकर के जो असहयोग आंदोलन चल रहा था गांधी जी ने उसको स्थगित कर दिया था। और 1921 ईस्वी में महात्मा गांधी द्वारा असहयोग आंदोलन को बंद कर दिए जाने पर बहुत से नेता क्षुब्ध हो गए थे, यानी कि गुस्सा हो गए थे। इसी कारण कुछ नेता ने मिलकर एक अलग दल का निर्माण किया था जिसका नाम था स्वराज दल। यानी कि जब उनसे गांधी जी से जो नेता रुष्ट हुए थे उन्होंने अपना एक अलग दल बनाया जिसका नाम था स्वराज दल। यहाँ पर हम देखेंगे इस दल की स्थापना मार्च 1923 में देशबंधु चितरंजन दास तथा मोतीलाल नेहरू ने की थी। और दोस्तों वो जो दल था स्वराज दल के नाम से जाना गया, स्वराज पार्टी के नाम से जाना गया, और उसकी जो स्थापना हुई थी वो 1923 में हुई थी और देशबंधु चितरंजन दास तथा पंडित मोतीलाल नेहरू ने इसकी स्थापना की। इस दल का प्रथम अधिवेशन इलाहाबाद में हुआ जिस, जिसमें इसका संविधान और कार्यक्रम निर्धारित हुआ। इसका जो प्रथम अधिवेशन हुआ वो कहाँ पे हुआ, ये भी क्वेश्चन बन सकता है कि स्वराज पार्टी का प्रथम अधिवेशन कहाँ पर हुआ था, इलाहाबाद में हुआ था। इसमें इसका संविधान और कार्यक्रम निर्धारित हुआ। स्वराज पार्टी ने भारतीयों के लिए अधिक से अधिक शासन तथा राजनीतिक स्वतंत्रता की प्राप्ति के लिए कार्य किया। तो दोस्तों यहाँ पर देखिए स्वराज पार्टी ने क्या कार्य किया कि भारतीयों के लिए अधिक से अधिक स्वशासन, स्वयं का शासन और राजनीतिक स्वतंत्रता की प्राप्ति के लिए भी कार्य किया इस स्वराज दल ने। आगे हम चलें दोस्तों साइमन कमीशन।
दोस्तों, इसमें आपके टॉप जो भी सिलेबस उसमें जो भी महत्वपूर्ण पॉइंट हैं, जो भी महत्वपूर्ण टॉपिक हैं, वो सारे हम लोग कवर करेंगे। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और आगे चलिए देखते हैं साइमन कमीशन। तो दोस्तों, साइमन कमीशन की नियुक्ति ब्रिटिश प्रधानमंत्री सर जॉन साइमन के नेतृत्व में की गई थी। तो दोस्तों, इन्हीं के नाम पर ही, सर जॉन साइमन के नाम पर इसका नाम जो था वो साइमन कमीशन था। और इस कमीशन में सात सदस्य थे जो सभी ब्रिटेन की संसद के मनोनीत सदस्य थे। यानी कि ये जो कमीशन बनाया गया था, इसमें जितने भी सदस्य थे वो क्या थे? अंग्रेज थे और ब्रिटिश संसद के द्वारा ही ये मनोनीत किए गए थे। यहाँ पर हम देखें दोस्तों, साइमन कमीशन की घोषणा जो होती है वो 8 नवंबर 1927 को हुई थी और कमीशन को इस बात की जांच करनी थी कि क्या भारत इस लायक हो गया है कि यहाँ लोगों को संवैधानिक अधिकार दिए जाएं। तो ये जो सात जो सात सदस्य थे, इन सातों सदस्य को ये रिस्पॉन्सिबिलिटी सौंपी गई थी कि जो भारत है, जाकर के भारत में देखें कि जो भारत है वहाँ के लोगों को संवैधानिक अधिकार दिए जा सकते हैं या कि नहीं। आगे देखते हैं दोस्तों, इस कमीशन में किसी भी भारतीय को शामिल नहीं किया गया, जिस कारण यह इसका बहुत ही तीव्र विरोध हुआ था। तो दोस्तों, जो कमीशन था जिसमें जो भी सदस्य थे वो अंग्रेज थे और अंग्रेजी सदस्य होने के नाते कोई किसी भी भारतीय को शामिल ना होने के कारण ही ये जो कमीशन था इसका बहुत ही तीव्र गति से विरोध हुआ भारत में। और 1919 ईस्वी में के भारत सरकार अधिनियम में यह व्यवस्था की गई थी। तो दोस्तों 1919 ईस्वी के भारत सरकार अधिनियम में यह व्यवस्था की गई थी कि 10 वर्ष के उपरांत एक ऐसा आयोग नियुक्त किया जाएगा जो इस अधिनियम से हुई प्रगति की समीक्षा करेगा। जो भी अधिनियम में प्रगति हुई है उसकी समीक्षा के लिए एक आयोग की नियुक्ति की जाएगी, ये भी प्रावधान रखा गया। भारतीय भी द्वैध शासन यानी कि प्रांतों में जो भी शासन से परेशान हो चुके थे, जहाँ पे दोहरी शासन व्यवस्था से परेशान हो चुके थे, वे इसमें परिवर्तन लाना चाहते थे। अतः ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने समय से पूर्व ही सर जॉन साइमन के नेतृत्व में सात सदस्यों वाले आयोग की स्थापना की, जिसमें सभी सदस्य ब्रिटेन की संसद के सदस्य थे। क्लियर? यहाँ पर हम देखेंगे कमीशन के भारत आगमन से पूर्व ही इसका विरोध प्रारंभ हो गया था और देश के सभी प्रमुख नगरों में नाविकों ने हड़ताल करके काली झंडियां दिखाकर और साइमन कमीशन वापस जाओ के नारे से इसका स्वागत किया। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें जो साइमन कमीशन जिसके सब सारे सदस्य अंग्रेज थे वो भारत आया और वो अपनी नीतियों को भारत में लागू करना चाहता था, लेकिन उसका भारत में बहुत ही तीव्र गति से विरोध हुआ और उसे उसके लिए नाविकों ने हड़ताल किया और साथ ही काली झंडियाँ दिखाई गई और साथ ही कमीशन, साइमन कमीशन वापस जाओ के नारे भी लगाए गए। आगे हम चलते हैं दोस्तों बारदोली सत्याग्रह। दोस्तों बारदोली सत्याग्रह भारतीय स्वाधीनता संग्राम के दौरान वर्ष 1928 में गुजरात में हुआ था। यह एक प्रमुख किसान आंदोलन था। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करें जो बारदोली सत्याग्रह आंदोलन है ये 1928 में हुआ था और ये कहाँ से संबंधित था? गुजरात से संबंधित था और ये एक प्रमुख किसान आंदोलन था। यहाँ पर हम देखें जिसका नेतृत्व वल्लभ भाई पटेल ने किया। तो दोस्तों जो बारदोली आंदोलन है वो किससे संबंधित है? सरदार वल्लभ भाई पटेल संबंधित है, क्योंकि इस आंदोलन का जो नेतृत्व किया था वो सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। भले ये किसान आंदोलन था लेकिन इसका नेतृत्व किसने किया था? सरदार वल्लभ भाई पटेल ने किया था। उस समय प्रांतीय सरकार ने किसानों के लगान में 30 प्रतिशत तक वृद्धि कर दी थी। पटेल ने इस लगान वृद्धि का जमकर विरोध किया और सरकार ने सत्याग्रह आंदोलन को कुचलने के लिए कठोर कदम भी उठाए, पर अंततः विवश होकर उसे किसानों की मांग को मानना पड़ा। तो दोस्तों यहाँ पर हम देखें ये जो आंदोलन था वो किसानों के लगान में जो वृद्धि हुई थी उसको लेकर के था और इसमें इस आंदोलन का नेतृत्व किया था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। और दोस्तों इस आंदोलन को कुचलने के लिए जो सरकार थी उसने कठोर कदम भी उठाए थे और लेकिन जो किसान थे, जो किसानों का जो नेतृत्व कर रहे थे सरदार वल्लभ भाई पटेल, वो नहीं झुके और अंत में किसानों की मांग को मानने के लिए अंग्रेज सरकार विवश हो जाती है। और इस सत्याग्रह आंदोलन के सफल होने के बाद वहाँ की जो महिलाओं ने वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी थी। तो दोस्तों ये क्वेश्चन अक्सर पूछा जाता है कि सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि किसने दी थी? तो दोस्तों बारदोली आंदोलन की महिलाओं ने ही सरदार वल्लभ भाई पटेल को सरदार की उपाधि दी थी। क्लियर? तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट के माध्यम से हमें ज़रूर बताइएगा कि हमारा ये प्रयास आपको कैसा लगता है। साथ ही अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा, जिससे हमारे सभी वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। तो इसी तरह से आप अपनी मेहनत जारी रखें। और साथ ही दोस्तों आपके लिए जो भी वीडियो की प्लेलिस्ट है वो आपको चैनल की प्लेलिस्ट में मिल जाएगी और साथ ही आपको डिस्क्रिप्शन में भी प्लेलिस्ट मिल जाएगी। लिंक आपको, तो आपको जहाँ भी सुविधा हो आप वहाँ से अपनी स्टडी करिए, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, अपने आसपास सफाई रखिए। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।